नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दमदार नंबर, लेकिन उसके बावजूद शेयर पांच परसेंट के लोअर सर्किट पे लॉक हो गया है। देखिए, एक चीज तो क्लियर है, ये मल्टी बैगर स्टॉक है और ये भी क्लियर है कि बहुत भागा हुआ शेयर है, लेकिन यहां नंबर भी बड़े दमदार आए हैं। तो इन्वेस्टर्स जो लोअर सर्किट देखकर डर रहे हैं या परेशान हो रहे हैं या कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि भाई नंबर तो अच्छे हैं पर शेयर क्यों टूट गया, ये चीज समझ में नहीं आ रही है, तो मैं आपको बता दूं, कभी कभार ऐसी चीजें हो जाती हैं जब आपका शेयर बहुत भागा हो। तो यहाँ पे डरने घबराने की जरूरत तो नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि अभी भी प्रॉफिट में कंटिन्यू ग्रोथ देखने को मिल रही है और दमदार ग्रोथ है। पहले मैं आपको नाम बता दूं स्टॉक का कि किस स्टॉक के बारे में मैं ये सारी चीजें बोल रहा हूं। स्टॉक का नाम है जेनसार, सॉरी जेन टेक्नोलॉजीज। ध्यान दीजिएगा, जैसे मैं कंफ्यूज हुआ अभी आप मत हो जाइएगा। दो कंपनियां हैं बाजार में, एक है जेनसार और एक है जेन। हम केवल जेन टेक्नोलॉजीज के बारे में बात कर रहे हैं, Z E N technologies limited, जिसका मार्केट शेयर है करंट लेवल्स पे एक हजार चौंतीस रुपए का। एक हजार चौंतीस रुपए का स्टॉक है, पांच परसेंट की गिरावट के साथ आज ये शेयर क्लोजिंग देता हुआ दिखा है। सबसे पहले कंपनी करती क्या है? Zen Technologies Limited was incorporated in 1996. The company designs, develop and manufacture combat training solution and counter drone solution for defense and security forces. तो ड्रोन्स जो बनाती है ना कंपनी डिफेंस सेगमेंट के लिए, उसमें सरकार ने लास्ट टू लास्ट ईयर काफी बड़ा फोकस किया और उसके बाद ये स्टॉक हुआ मल्टी बैगर। ढाई सौ रुपए वाले, ढाई सौ रुपए का ये जेन टेक्नोलॉजी शेयर आज हजार रुपए पे खड़ा है और ऊपर साढ़े ग्यारह सौ का हाई लगाया है। मैं बिना किसी देरी के डायरेक्टली इसके रिजल्ट्स पे आऊंगा जो आज आए हैं। पहले मैं आपको बता दूं, रिटर्न ऑन इक्विटी तैंतीस परसेंट है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय छियालीस परसेंट है। ये सारी चीजें जितनी अच्छी है ना, उतना शेयर का प्राइस भी ऑलरेडी भाग चुका है। ये भी आपको पता होना बहुत जरूरी है। तो यहां से जब ग्रोथ आएगी तब स्टॉक का प्राइस एडिशनल भागेगा। 19 टाइम्स की बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, 19 टाइम्स, सस्ता नहीं है, बहुत महंगा है, बहुत। बट बाजार इसीलिए ट्रेड करा रहा है इसे महंगा क्योंकि इसमें ग्रोथ आ रही है। आगे बात करूं मैं अगर आप सभी के साथ रिजल्ट्स पे डायरेक्टली, तो देखो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी का रेवेन्यू 41% बढ़ा है, तो मामूली रिटर्न, मामूली ग्रोथ नहीं है कंपनी में। 100 करोड़ से 141 करोड़ का हो गया है। वहीं साल दर साल छियानवे करोड़ के सामने 141 करोड़ है। अगर मैं इसका प्रॉफिट देखूं तो 30 करोड़ से बढ़कर 38 करोड़ हो गया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, एंड 23 करोड़ के सामने 38 करोड़ हो गया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें तो 42 करोड़ के सामने 50 करोड़ हो गया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, एंड 35 करोड़ के सामने 50 करोड़ हो गया है year on year basis. Margins में हल्की प्रेशर है, हल्का नहीं है, बड़ा प्रेशर है। 37% से घटकर 36% रह गए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, ये तो कुछ भी नहीं है।
43% से घटकर 36 रह गए हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो मार्जिन्स में पिटाई पड़ी है, जिसकी वजह से आई थिंक स्टॉक टूटा है। अब मैं एक ऐसा हिडन पॉइंट बताता हूं जो शायद अगर आप कहीं कवर कर रहे हो या खुद भी चेक कर रहे हो आपने नहीं नोटिस किया होगा, वो है फ्यूचर डिस्काउंट। देखो अभी कंपनी ने 141 करोड़ का रेवेन्यू पेश करा, वो भी तब हुआ है जब 40% ग्रोथ आई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अगर अगले क्वार्टर में कंपनी ने 140-42 करोड़ का ही रेवेन्यू पेश करा तो पता है ग्रोथ कितनी होगी, बहुत ही नॉमिनल सी, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर सेम रह जाएगा। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी लास्ट, लास्ट ईयर जून क्वार्टर में 132 करोड़ का रेवेन्यू था। तो कंपनी को यहां से भी और तगड़ी ग्रोथ दिखानी पड़ेगी, तब अगले क्वार्टर के नंबर अच्छे माने जाएंगे, अगला अदरवाइज अगला क्वार्टर खराब हो जाएगा कंपनी का। तो बाजार शायद यही प्रिडिक्ट करके जा रहा है, मार्जिन्स घट ही रहे हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अगर मैं लास्ट क्वार्टर की बात करूं, जून क्वार्टर की बात करूं ना, यानी कि अगले, अगले क्वार्टर में जब नंबर आएंगे तो हम क्या कंपेयर करेंगे, जून टू जून, तो लास्ट ईयर जून में ना 69 करोड़ का कामकाजी मुनाफा है। तो दिक्कत आएगी अगले क्वार्टर में कि कैसे, अभी तक बेस कमजोर है, यानी पिछला हिस्सा कमजोर है, लेकिन अगले क्वार्टर में ना बेस बहुत हाई है, तो उसको बीट कर पाना एक चैलेंजिंग होगा। इसीलिए आई थिंक स्टॉक का प्राइस टूटा है। और फाइनल डिसीजन की क्या करें क्या ना करें, तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न, जहां पब्लिक कैटेगरी कंटिन्यू बढ़ती जा रही है, जो कि एक नेगेटिव साइन होता है। एफ I D I घट रहे हैं, थोड़े थोड़े ही घटे हैं, ज्यादा नहीं। हालांकि डी आई तो बढ़े हैं, लेकिन एफ I हल्का घट गए हैं। एफ I ने ऑलमोस्ट 0.8% के समथिंग का स्टेक कम करा है, तो डी आई की बात करें उन्होंने 0.2% का स्टेक बढ़ाया है, तो इनका स्टेक बहुत हल्का बढ़ा है, लेकिन एफ I ने ऑलमोस्ट आधे परसेंट से ज़्यादा स्टेक घटाया है। प्रमोटर सेम है, प्रमोटर्स ने सितंबर 2023 के बाद से 2% के करीब का स्टेक कम करा है। तो मेरा मानना है कि फ्रेश एंट्री के लायक तो स्टॉक है नहीं। देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्योंकि अभी स्टॉक मेरे हिसाब से थोड़ा सा दूर हो गया है, भागा, भाग भी चुका है काफ़ी सारा, तो अभी फ्रेश एंट्री तो अवॉइड करें। जिनके पास है वो बैठे रहें, ऐसी कोई प्रॉब्लम का विषय भी नहीं है। स्टॉक अच्छा है, वैल्यूएशन वाइज महंगा लगता है और अगले क्वार्टर में प्रॉब्लम आएगी, तो हो सकता है स्टॉक आपको कोई अच्छी डिप दे दे अराउंड, मैं बोलना नहीं चाहूँगा क्योंकि फिर शायद जिनके पास है वो बेच ना दें, इसलिए तो आप होल्ड कीजिए। बाकी जब डिप आएगी, जब हमें लगेगा लेने वाला भाव है तो जरूर डिस्कस करूंगा। लेकिन इस क्वार्टर नंबर जरूर अच्छे थे, स्टॉक टूटा है और उसके पीछे का कारण मैंने आपके साथ डिस्कस किया, मार्जिन में गिरावट और अगले क्वार्टर की चिंता। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए सारी की सारी डिटेल्स थी। होप आपको सब कुछ क्लियरली समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.